मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय जो आपके लाइफ को सक्सेसफुल बनाए। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। मित्रों, सबसे पहले तो आपको माघ नवरात्रि के अंदर वसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो दिन है शनिवार का, तारीख है 5 फरवरी 2022, माघ शुक्ल पंचमी पर चंद्रमा मीन राशि और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 4, लकी कलर रहेगा ब्लू, लकी डायरेक्शन रहेगी नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट। rahu kaal रहेगा सुबह 9:51 से लेकर के सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक। रवि योग रहेगा शाम को चार बजकर नौ मिनट से लेके अगले दिन सुबह सात बजकर छह मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह उन्नीस से लेके दोपहर को बारह पचपन तक। विशेष क्या है, वसंत पंचमी है, वाघ पंचमी है और इसी दिन सरस्वती पूजा की जाती है। विशेष माघ नवरात्रि का एक ऐसा दिन जिसे अभूज मुहूर्त माना जाता है और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी वसंत पंचमी से ही जुड़ा हुआ है। आपको बताएंगे बोलने में आपको कैसे महारत हासिल होगी। जी हाँ, एक्सपर्टीज आप बोलने में दूसरे को कैरी ऑन करने में कैसे पा सकते हैं, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर 1 मेष यानी एरीज के साथ में कारोबार में बड़ी सफलता मिलेगी, ऑफिस में कामों की प्रशंसा होगी, काम का सफल रहेगा, दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहेगा, पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि पीले स्केच पेन से प्रीम लिखकर पर्स में रखें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। महिलाओं को खुशखबरी मिलेगी, ऑफिस में अधूरे काम पूरे होंगे, आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी, कामकाज में परिजन सहयोग करेंगे, समाज में रुतबा बढ़ेगा। उपाय ये करें कि किसी वृद्ध भिखारी को नारियल दान करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। करियर में सफलता मिलेगी, खास कामों में विलंब होगा, सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, बेकार की बहसबाजी से बचें, दाम्पत्य जीवन में गलतफहमियों से भी बचें। उपाय ये करें कि एक विशेष मंत्र सरस्वती का ओम मोदिनय नमः, इस मंत्र का यथासंभव जाप करें। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। सभी काम आसानी से पूरे होंगे, मन सामाजिक कामों में लगेगा, कामकाज की तारीफ होगी, भाषा और व्यवहार पर थोड़ा सा काबू रखें, वाहन चलाते समय सतर्क रहें। उपाय ये करें कि पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। व्यापार में धन लाभ होगा, करियर में तरक्की के मौके मिलेंगे, पार्टनर से संबंध मजबूत होंगे, खास काम पूरा होने से खुशी होगी, नए अनुभव प्राप्त होंगे। उपाय ये करें कि सिक्के पर केसर लगाकर जेब में रखें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कामकाज की परेशानियां दूर होंगी, घर के कामों में परिजन सहयोग देंगे, गुस्से पर थोड़ा संयम रखें, छात्रों की पढ़ाई सामान्य रहेगी, सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा। उपाय ये करें कि ओम महावाणे नमः सरस्वती के इस मंत्र का यथासंभव जाप करें। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। सभी काम मन मुताबिक पूरे होंगे, आर्थिक क्षेत्र में स्थिरता रहेगी, फंसा हुआ धन वापस मिलेगा, छात्रों को बेहतर परिणाम मिलेंगे, दाम्पत्य में मधुरता रहेगी। उपाय ये करें, गरीब बच्चों को तिल के लड्डू दान करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। ऑफिस में कामकाज की तारीफ होगी, मित्र से आर्थिक सहायता मिलेगी, कला में रुचि बढ़ेगी, पारिवारिक संबंध बेहतर बनेंगे, बच्चों के साथ समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में पीपल का पत्ता चढ़ाएं। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबार में फायदा होगा, ऑफिस में सहकर्मियों की मदद मिलेगी, कोर्ट कचहरी के मामले से बचें, पारिवारिक संबंध मजबूत होंगे, सेहत पर ध्यान दें। एक विशेष मंत्र का जाप करें। उपाय है आपके लिए ओम वादेश्वरे नमः, सरस्वती का विशेष मंत्र यथासंभव जाप करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। धन लाभ के अनेक मौके मिलेंगे, बिजनेस में बदलाव लाएंगे, रुका हुआ काम पूरा होगा, शुभ समाचार प्राप्त होगा, लोग बातचीत के लहजे से प्रभावित होंगे। उपाय ये करें कि बालकनी या छत पर तेल का दीपक करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सभी काम समय पर पूरे होंगे, अधिकारीगण काम से खुश होंगे, नए लोगों से संपर्क होगा, दोस्तों से संबंध सुधरेंगे, छात्रों को शिक्षकों से सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि राई जो है वो कर्पूर से जलाकर धूप करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। कोई खास इच्छा पूरी होगी, अधिकारियों से सहयोग मिलेगा, व्यवहार से लोग प्रभावित होंगे, संबंधों में मजबूती आएगी, परिजनों के साथ धर्मस्थल जाएंगे। उपाय ये करें कि देवी सरस्वती के निमित्त लोहबान से धूप करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का। देखिए वसंत पंचमी का दिन है, वाघ पंचमी का दिन है और विशेष जो हमारा स्पेशल उपाय है वो जुड़ा हुआ है बोलने में महारत हासिल करने के लिए, क्योंकि देवी सरस्वती वाणी भाषा की देवी है, वाग की देवी है, उन्हें वागवादिनी कहा गया है। तो क्या करना है आपको, देवी सरस्वती की पूजा करें और देवी सरस्वती पर थोड़ा सा शहद चढ़ाएं और अच्छी क्वांटिटी में चढ़ाएं, और चढ़ी हुई जो शहद है उसका रोज़ सेवन करें। जब सुबह आप सबसे पहले खाने की चीज़ नहाने के बाद में लें तो आपकी जो ज़ुबान है उस पर हल्का सा एक ड्रॉप शहद का टच कर लें।
और इस पूरे प्रयोग में चढ़ाते समय भी और रोज सेवन करते समय भी एक मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम वाच्ये नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, बोलने में महारत हासिल होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहें आप ही का अपना channel Kamal Nandlal, YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।